जिला कॉंग्रेस कमेटी ने मोधी सरकार पर तीखे प्रहार किये। कॉंग्रेस कमेटी के प्रदेश महामंत्री ने कहा मोधी सरकार देश के लोकतंत्र का गला घोट रहे है। गंटे बाद ही उन्हें सजा हो जाती है। और उन्हें अपनी बात रखने का मौका भी नहीं दिया जाता। इससे साबित होता है कि अडानी और मोधी में गहरी दोस्ती है। और इनके खिलाव कोई बोलता है तो उस पर जूटा केस लगाकर मुकदमा दच किया जाता है। अडानी जी की और मोधी जी की प्लेन की फोटो लोकसवा के अंदर दिखा के और अडानी जी से संबंदित सवाल मोधी जी से पूछा कि मोधी जी ये क्या है। उसके 48 हंटे के बाद के जो घटनकरम है वो घटनकरम यह है कि अचानक केस रिनुवल होता है और दो साल की सजा होती है। एक महिने का समय होता है अपील करने का, बातचीत करने का, उसका भी तिजार नहीं किया जाता है और निसकासर कर दिया जाता है। कि दोस्ती है वह दोस्ती अफ सारजी दिखने लगी है और दोस्ती आपके सब के साहने है कि लोगत्तर का एक चौता स्थम जिसमें रवीश कुमार जैसा पत्रकार हो जो आजादी से अपनी बात रख रहा हो एंडी टीवी के माध्याप से उस एंडी टीवी को ही खरीद लिया हिटलर साही बदोर कि अगर हमने आपके खिलाब बोला तो आप एडी सीवी आई लगा के आपके खिलाब हम उगद्मा जच कर देंगे अलोगतंतर की हत्ता के प्रहास हो लागा या रजय है लोकिटिव डाट हमें इस उमर में ऐसे रहेंगे क्या फिल्कुल रहेंगे अगर पापा जैसी सही प्लाइनिंग की तो जैसे की मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाइसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमीडियेट और गारंटिड अन्यूटी अट र रिगुलर इंकम आ इसी ए लाइसी के अन्यूटी अप्षिन्स और नियमिद इंकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी एलाइसी हर पल आपके साथ वो खबरें जो आपके काम की है, वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है, हर आम और खास से चुड़े मसले, हर मसले का सटीक विश्लेश, हम करते हैं सट्यका अनवेशा, तखलनी उस, आपके हफ्रे, आप देख रहे हैं तखलनी उस